अपने स्वास्त और हेल्थ के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ में प्रेस करें बेल आइकन वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए हलो फ्रेंट्स मैं रवीब वर्मा और आज में बात करूंगा सेप्ट्रिया जोन इंजेक्शन के बारे में मैं पहले ही किलियर कर देना चाहता हूँ कि ये वीडियो सिर्फ आपके जानकारी के लिए है इस इंजेक्शन का इस्तमाल आप अपने घर पर कभी न करें किसी परसिचित डॉक्टर के द्वारा ही इस इंजेक्शन का इस्तमाल करें अगर सेप्ट्रिया जोन इंजेक्शन की पूरी जानकारी चाहिए तो आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर दखें क्योंकि इस वीडियो में मैं septria zone की पूरी जानकारी देने जा रहा हूँ कौन-कौन से बिमारियों में septria zone के injections लेने चाहिए इसके क्या doses होते हैं उसके क्या side effect हो सकते हैं क्योंकि बहुत सारे ऐसे patients आते हैं जिनको मैं बोलता हूँ इसका पूरी dose लेना बहुत important होता है इसकी पूरी dose लें जितना आपको डॉक्टर के द्वारा recommend किया जाता है उतना doses जरूर लें लास्ट में मैं बात करूंगा वह कौन सी बिमारी है बच्चों में जो हो जाने के बाद septria zone के injections नहीं लेने चाहिए तो इस वीडियो को last तक जरूर देखें तो वीडियो सुरू करने से पहले अगर आप मेरे नए viewers हैं तो चैनल को subscribe जरूर करें क्योंकि इस चैनल पर आपको सभी तरह के medicines के बारे में सही जानकारी दी जाती है आपके health के बारे में सही जानकारी दी जाती है अगर आपने facebook page को भी like नहीं किया है तो मैंने link description में दे रखा है वहाँ पे भी आप facebook page को like कर सकते हैं क्योंकि वहाँ पे मैं रोजाना एक blog डालता हूँ जो आपके लिए important हो सकता है तो वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को like करें वीडियो को share जरूर करें ताकि यह information दूसरे लोगों तक पहुंच सके पहले जान लेते हैं septria zone है क्या septria zone एक antibiotic है जो cephalos foreign group का एक सदस्य है antibiotic होने के कारण यह mostly bacterial infection में ही work करता है अगर किसी और तरह का infection आपके body में हो चुके हैं और आप इस injections का इस्तमाल कर रहे हैं तो आपको कोई भी benefit दिखने नहीं जा रहा है अब आते हैं इसके इस्तमाल पर आखिर कौन-कौन से बिमारियों में इसका इस्तमाल किया जाता है मैंने पहले ही बताया है कि यह एक antibiotic है और इसका इस्तमाल mostly bacterial infections में ही किये जाते हैं तो बैक्ट्रिया से उत्पन जितने भी तरह का infections है उन सभी में सेप्ट्रिया जोन का इस्तमाल डॉक्टर के द्वारा किया जा सकता है क्योंकि बहुत सारे ऐसे बिमारी हैं जो बैक्ट्रिया के कारण उत्पन होते हैं जैसे bacterial meningitis जिसे दिमागी बुखार भी कहा जाता है septisemia, gonococcal infection इन सभी को आप सर्च करकर देख सकते हैं क्योंकि सभी को मैं detail करना शुरू कर दूँ तो वीडियो 20 मिनट से उपर चला जाएगा gonoccal infections हो गया है UTI हो गया यानि urinary tract infection urinary tract infections में पेसाब के रास्ते में जलन उत्पन होता है जहां पे doctorate के दौरा septria zone injections का इस्तमाल किया जाता है pneumonia patient में भी septria zone का इस्तमाल बहुत ही बहतर किया जाता है SSTI हो गया यानि skin and soft tissue infections इन सारे बिमारियों में ये कुछ मैंने मुख्य बिमारी बताया है illness बताया है जहां पे septria zone का इस्तमाल doctorate के दौरा widely use किया जाता है तो इन सभी infections में septria zone का इस्तमाल किया जाता है अगर आपको viral infection है या तो फिर viral fever है या फिर fungal infection है तो उन सब चीजों में उन सब illness में septria zone work नहीं करेगा आपकी बीमारियां ठीक ही नहीं होंगी अगर आप injections लेते हैं तो viral fever में बहुत जादा लोग कभी कभी septria zone का इस्तमाल करते हैं जो कि बहुत ही गलत है इसका इस्तमाल viral में नहीं करना चाहिए और नहीं fungal infection में करना चाहिए ये mostly keval result दिखाएगा तो वो है bacterial infection बैक्टरिया से उत्पन बीमारियों में ही इसका इसका इफिकेसी हो सकता है आप जानत ही septria zone injections लगवाएं क्योंकि शुरू बार में शुरुवात में इसके गंभीर side effect कोई कोई व्यक्ति पे देखा गया है इसलिए जब भी आप injections लगवाएं पहली बार तो किसी पर सिच्छी डॉक्टर के सामने ही लगवाएं इसका जो common side effect है वो vomiting हो सकता है अगर आपको inject किया गया उसी दौरान पूरा injection लगते समय ही आप वो मिट कर सकते हैं रहस हो सकता है आपके body पर पूरे body पर कहीं पर भी रहस हो सकता है दस्त की समस्या हो सकती है इंजेक्शन लेने के बाद आपको चक्कर का भी अनुवब हो सकता है इस injection के जो common side effect है वो चक्कर आना भी है आप आपको जहां पर इंजेक्शन लगाई जाएंगी वहां पर जलन भी आपको महसूस होगा यह मैंने पूरा जो बताया है वो common side effect आपको मैंने बताया है यहां पर आप जानते इसके doses के बारे में आखिर सिप्ट्रिया जो निंजेक्शन के क्या dose हो सकते हैं तो इसके जो dose है वो सभी बीमारियों में अलग-अलग होता है निमोनिया में इसका dose अलग है बैक्ट्रियल मेनेंजाइटिस में इसके dose अलग होते हैं तो बहतर होगा आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें वहां पर डाइग्नोस करकर आपको डॉक्टर के द्वारा जानकारी दी जाएगी कि आपको कितनी दीनों तक ये doses लेनी है और उसी के अनुसार आप उस dose का इस्तमाल करें लेकिन इसका जो maximum dose है वो 50 mg to 75 mg per kg per day in divided doses का है इसे आप हमेशा याद रख सकते हैं लेकिन इस injection का आप इस्तमाल घर पर कभी न करें क्योंकि इसके गंभीर side effect देखे गए हैं आप जान या तो फिर किसी डॉक्टर को नहीं देनी चाहिए और वो है जॉन्डिस अगर इंफैंट्स अगर न्यूनेट इंफैंट्स है और उसे आप सप्ट्रिया जोन के इंजेक्शन दिलवा रहे हैं तो आप पहले जाच कर लें कि उसे जॉन्डिस की बिमारी है या नहीं है पी लोगों को जॉन्डिस है वहां पर उन लोगों को सप्ट्रिया जोन के इंजेक्शन दिये जा रहे हैं तो वीडियो अच्छा लग हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और अगर आप मेरे नए विवर्स हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें